गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे। जैसा कि मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में बताया था आपको कि आज हम एक्सरसाइज 1.2 स्टार्ट करने वाले हैं। सो आप सभी रेडी हैं? ओके। सो हम एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ इसमें क्वेश्चंस में जो बेसिक यूज होने वाले हैं फॉर्मूले, मैं आपको बताना चाहूँगी, जिससे आपको क्वेश्चन समझने में आसानी होगी एंड ईजी भी होगी। ओके, तो मैं स्टार्ट करती हूँ। सो बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बताया था अपने पुराने लेक्चर में कि प्राइम नंबर क्या होते हैं और कंपोजिट नंबर क्या होते हैं। जो बच्चे स्टार्टिंग से जिन्होंने देखा होगा उनको समझ में आया होगा कि प्राइम नंबर क्या होते हैं और कंपोजिट नंबर क्या होते हैं। लेकिन अगर जो नए बच्चे अभी आए हैं उनके लिए मैं दोबारा से एक्सप्लेन कर रही हूँ, एंड जो पुराने हो जिनको समझ नहीं आया वो दोबारा से समझ लें। ओके, तो सबसे पहले मैं बताती हूँ प्राइम नंबर क्या होते हैं। प्राइम नंबर क्या होते हैं, इसको हिंदी में अभाज्य संख्या बोलते हैं। जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं, प्राइम नंबर को अभाज्य नंबर बोलते हैं, अभाज्य संख्या बोलते हैं। प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो एक एंड अपने आप से डिवाइड होते हैं, वो हमारे प्राइम नंबर होते हैं। यानी जो एक से और अपने आप से या खुद से डिवाइड हो, ओके, वो हमारे क्या होते हैं, प्राइम नंबर होते हैं। जैसा कि एग्जाम्पल देखिए, 1 हमारा कोई प्राइम नंबर नहीं है, 2 हमारा 1 से भी डिवाइड होता है एंड अपने आप से 2 से भी डिवाइड होता है। 3 1 से भी होता है, खुद से भी होता है। 4 नहीं होता, 4 क्योंकि हमारा 1 से होगा, 2 से भी होगा और 4 से भी हो जाएगा, ये नहीं है हमारा प्राइम नंबर। 5, हाँ 5 भी होता है हमारा। 6 नहीं, क्योंकि 6 1 से भी होगा, 2 से भी होगा, 3 से भी होगा, 6 से होगा। और नो 7, 7 क्योंकि 1 से और 7 से होगा। 8 नहीं होगा, 10 नहीं होगा, 11 होगा, 12 नहीं होगा, 13 होगा। ऐसे करके आप देख लीजिए जो 1 से एंड अपने आप से डिवाइड हो। ओके, सो अब मैं आपको बताना चाहूँगी कंपोजिट नंबर क्या होते हैं। कंपोजिट नंबर ऐसे नंबर जो एक से बड़े हो एंड जो प्राइम नंबर ना हो। सो एक हमारा कंपोजिट नंबर नहीं है एंड 2 हमारा प्राइम नंबर इसलिए कंपोजिट नंबर नहीं है। 3 भी हमारा प्राइम नंबर है। 4 हमारा कंपोजिट नंबर है। 5 हमारा प्राइम नंबर है एंड 6 हमारा कंपोजिट है। 7 ये है, 8 10, 12। ओके, ऐसे ये हमारे कंपोजिट नंबर हैं। अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि फैक्टर्स क्या होते हैं। क्योंकि इस एक्सरसाइज में हमारे फैक्टर्स निकालना है, फैक्टराइज्ड। तो फैक्टराइज्ड क्या होते हैं, जैसे कोई वैल्यू हो, जैसे मैंने कोई एग्जाम के तौर पे ले लिया, एग्जाम्पल के तौर पे 140। ओके, अब 140 के हम फैक्टर्स निकालते हैं। तो हम 140 के अगर फैक्टर्स निकालेंगे, 140 2 से जाएगा 3 5 7 7 1, तो ये हमारे 2 2 5 7, ये हमारे क्या है, यही हमारे फैक्टर है। तो ये सारे क्वेश्चन है, इसमें हमें यही निकालना है फैक्टर्स। तो आप जान गए होंगे फैक्टर्स क्या होते हैं और कैसे निकालना है। वैसे हमने छोटी क्लासों में भी पढ़े हैं, जो STUDENTS भूल गए हैं वो मैंने उनको रिपीट करा दिया है। इस एक्सरसाइज में हमें यही फैक्टर्स निकालने हैं, HCF and LCF। तो मैं स्टार्ट कर रही हूँ क्वेश्चंस, तो आप अपनी नोटबुक लेके रेडी हो जाएं और मैं इंग्लिश और हिंदी में दोनों में एक्सप्लेन करूँगी। तो जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हों वो हिंदी में नोट डाउन करें और जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हों वो इंग्लिश में नोट डाउन करें। ओके, ये है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं वो नोट डाउन कर लें एंड जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं उनके लिए मैं बोल देती हूँ। First question, explain each number as a product of its prime factor. इसमें हमें प्राइम फैक्टर प्रोडक्ट करना है। तो आपको मैं बता चुकी हूँ प्राइम नंबर क्या होते हैं, तो इसमें हमें फैक्टर्स निकालने हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, ये फर्स्ट क्वेश्चन में ये 5 है, तो इनको हमें निकालना है बारी बारी करके। तो फर्स्ट मैं निकालती हूँ 140, तो 140 का मैं निकालती हूँ 140 2 7 0 3 5, ये 5 7 7 1। ओके, अब ये हमारे 2 multiply 2 5 7, this is factor. Okay, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये 2 बार है तो इस पे स्क्वायर लगा दें एंड 5 एंड 7, ये हमारे फैक्टर आ गए। यही हमें फाइंड करना था। सेकंड क्वेश्चन से हमारा 156, तो 156 के लिए हम निकाल लेंगे बारी बारी करके।
1 2 या 7 8 3 9 1 3 13 1। Okay, so 2 2 3 13। So इसको हम, ये हमारे फैक्टर्स हैं, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि 2 हमारा 2 बार है, अगर 3 बार होता तो हम इसकी पावर 3 लिखते। 2 3 and 13, this is factor. Okay, यही हमें फाइंड करना था। आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद मैं ये थर्ड क्वेश्चन लगाऊंगी। इसके बाद ये आप ये दोनों क्वेश्चंस लगा के बताना मुझे कमेंट बॉक्स में कि इसके क्या फैक्टर्स निकलते हैं। मैं अभी ये क्वेश्चंस और सॉल्व करूंगी। ओके, अब हम लगाते हैं थर्ड वाला। ये किससे डिवाइड होगा? 2 से होगा नहीं क्योंकि 5 है लास्ट में, 3 से होगा। 3 2 7 5, ये 3 से फिर होगा 4 2 5 एंड 5 से 8 5 5 3 13 1। इसके जो फैक्टर होंगे ये हमारे फैक्टर्स हैं। एंड इसमें हमें क्या करना है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, 2 बार है पावर लगा के, इसमें 2 है, this is okay. अब ये क्वेश्चंस एंड ये क्वेश्चंस, ये आप दोनों क्वेश्चन से लगा के बताइए मुझे एंड इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसके क्या फैक्टर्स निकलते हैं। ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चंस। तो ये आप नोट डाउन कर लीजिए, इसके बाद हम सेकंड क्वेश्चंस लगाते हैं। बच्चों ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है जो आप नोट डाउन करिए एंड इंग्लिश मीडियम वालों के लिए मैं बोल दे रही हूँ, तो आप नोट डाउन कर लीजिए। Find the LCM and HCF of the following pairs of integer and verify that LCM multiply HCF product of the number. इसमें हमें टू नंबर्स हैं, इसमें हमें क्या करना है, क्वेश्चंस में LCF and HCF दोनों फाइंड करना है एंड इसकी फिर उत्तर की जांच भी करना है कि जो हमारा LCF और HCF आया वो हमारे जो प्रोडक्ट दिया गया है उसकी इक्वल है कि नहीं है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं। इसमें क्वेश्चन सी हमारा है, इसमें हमें किसका निकालना है, फाइंड करना है 26 एंड 91। तो इसका हम बारी बारी करके निकाल लेते हैं, इसके बाद हम इसके उत्तर की जांच करके इसको प्रूव करेंगे। 2 1 3 एंड 13, क्योंकि अब ये किसी से नहीं कटेगा, ये निकल आया। एंड थर्ड सेकंड है 91, ये किससे ये कटेगा, 3 से नहीं होगा, 4 से भी नहीं होगा, 5 से 7 से, 7 से जाएगा, 7 3 एंड 13 1। अब इसके बाद हम इसका क्या करेंगे, 1 2, इसका ये निकला 13 और इसका निकला 7 एंड 13। इसमें हमें क्या निकालना है, HCF and LCM। तो HCF हमने अपने क्वेश्चन एक्सरसाइज में 1.1 में पढ़ा हुआ था। HCF हम कैसे निकालते हैं, जो दोनों में कॉमन हो उससे हम निकालते हैं HCF। तो इसमें कॉमन क्या है, 13 कॉमन है, तो ये हमारा क्या हो गया, HCF हो गया। और हम HCF LCM कैसे निकालते हैं, LCM जो कॉमन है वो तो लेंगे ही, इसके अलावा जो भी होगी उसको भी हम लेंगे। 2 एंड 7, तो हमारा HCF 13 आया और LCM 13 2 7। अब इसके बाद इसमें क्या किया है, हमने इसको फाइंड कर लिया दोनों को। अब इनकी जांच कीजिए कि दोनों संख्याओं का गुणनफल HCF और LCF है, दोनों संख्याओं का गुणनफल। अब इनका इनका, अब इसका ये हो गया। अब हम इसकी जांच करते हैं, इसका मल्टीप्लाई करेंगे, आएगा 182। अब इसके बाद हमारा क्वेश्चन क्या है कि HCF और LCF उत्तर की जांच करना है। मल्टीप्लाई LCM is equal to दो संख्याओं का गुणनफल, यानी प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर। अब ये कितना निकला है 13 एंड LCF कितना है 182 and product of two number, two number क्या थे, ये है 26 एंड 91। सो इसका इसमें मल्टीप्लाई होगा तो ये आया, और इसका इसका मल्टीप्लाई करोगे आप तो ये आएगा, दोनों इक्वल है, यानी हमारा ये क्वेश्चन सही है, उत्तर की जांच हो गया।
ओके, आप नोट डाउन कर सकते हैं। And जो डाउट्स हो मेरे से कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर पूछें, मैं आपके डाउट्स ज़रूर क्लियर करूँगी। ओके, सो जिन बच्चों ने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे लोगों की हेल्प हो सके। एंड जब काफ़ी बच्चे परेशान होंगे कि इस लॉकडाउन में हम कैसे पढ़ें, तो आप उनकी हेल्प करिए बच्चों। ओके, नोट डाउन हो गया। अब हम थर्ड क्वेश्चन लगाते हैं। मैंने आपको इसका सेकंड क्वेश्चन का एक ये सॉल्व करवा दिया है। इसका सेकंड का दूसरा है, इसमें 110 एंड 92 एंड थर्ड है इसमें 336 एंड 54। तो सेकंड एंड थर्ड ये आप अपने घर पे सॉल्व करिए एंड अगर नहीं आए तो बताइए, तो मैं ज़रूर आपको यहाँ क्लास में बताऊंगी। आपको भी तो लगाना ज़रूरी है, अब मैं ही सारे क्वेश्चंस लगा दूंगी फिर आपको कैसे समझ में आएगा कि डाउट्स क्या हो रहे हैं और आपको लगाने में क्या प्रॉब्लम्स हो रही है। तो घर पे लगाइए एंड जो नहीं आ रहा तो पूछिए, मैं हेल्प करूँगी और उसका इस क्लास में भी बताऊँगी। ओके, अब हम थर्ड क्वेश्चन लगाते हैं। ये हमारा थर्ड क्वेश्चन है, तो आप नोट डाउन करिए। एंड इंग्लिश मीडियम वालों के लिए मैं बोल रही हूँ, find the LCM and HCF of the following integer by applying the prime factorizations method. Okay, तो मैंने बताया था आपको फैक्टर्स कैसे निकालने हैं। इसमें हमें HCF और LCM find करना है, तो उसके लिए मैं देख फर्स्ट क्वेश्चन लगा रही हूँ। फर्स्ट है हमारा 12, 15 एंड 21 के फैक्टर्स निकालने हैं। 12, 6, 3, 1 एंड 15 के निकालने हैं। 15 के 3, 5, 1 एंड 21, 21 का 3, 7, 1 इसका निकल आया। अब हमें इसके LCF और LCM find करना है, तो ये हमारे फैक्टर्स हैं 2, 2, 3, इसका है हमारा, ये हमारा 12 का है, 15 का है, 3, 5 एंड 21 का हमारा क्या निकला है 3 एंड 7। तो हमें इसका LCF find करना है एंड LCM find करना है। तो बताइए इसका HCF क्या होगा। HCF वो होता है जो कॉमन होता है तीनों में, तो बस 3 कॉमन दिख रहा है मुझे इसमें और कुछ कॉमन नहीं दिख रहा है, ये और कोई कॉमन नहीं है, तो इसका हमारा क्या आएगा 3।
LCF LCM में क्या है, 3 कॉमन है, ठीक है वो है। इसके बाद जो बचा हुआ है यहाँ पे 2 2 2 कितनी बार है, 2 बार है, 5 एंड 7। इसको सॉल्व कर लीजिए, 3 4 4 2 2 4 5 7, इसको बताइए कितना हुआ। इसको सॉल्व करके बताइए कितना हो रहा। ओके, ये हमारा इसका LCF और ये है HCF, ये LCF, ये निकल आया हमारा। अब सेकंड क्वेश्चन से ये नोट डाउन कर लीजिए, मैं सेकंड क्वेश्चन करा रही हूँ, थर्ड क्वेश्चन आप अपने घर पे लगाइएगा। हम सेकंड क्वेश्चन लगाते हैं। ये इसमें 17, ये तो किसी से भी नहीं जा रहा है क्योंकि ये प्राइम नंबर है, ये 1 से होगा या फिर 17 से होगा। 23, this is prime number, and 29, ये भी 29 से ही जाएगा, ये भी प्राइम नंबर है। तो हमें इसका ये कितना आया, 7 का 17 का 17 आया, एंड 23 का 23 आया, 29 का 29 आया। अब हमारा इसका HCF और LCM find करना है, तो LCF common कुछ नहीं है, बट 1 तो कॉमन है ही ना, कुछ नहीं है तो 1 है तो 1 होगा। और LCM कुछ नहीं है, 17, 23, 29, इन सब का मल्टीप्लाई करिए। मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा LCM आता है 139। तो ऐसे हमारा ये LCF और LCM निकल आया। ये हमारा HCF है, ये हमारा LCM है। तो अब आपको समझ में भी आ गया होगा कि कैसे निकालते हैं LCF and HCF। Okay, और ये हमारा थर्ड क्वेश्चन है, इसको भी मैं सॉल्व करा दे रही हूँ। फिर इसके बाद हमारे कुछ क्वेश्चंस बचेंगे इस यूनिट में जो कल फिनिश हो जाएगा।
ये है third question, 8 9 25 4 2 1 9। अब तो वैसे भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे इसको कि फैक्टर्स और LCM and LCM कैसे, HCF and LCM कैसे निकालना है। 5 ये हो गया, 2 2 3 3 5 5। अब इसका LCF और LCM क्या होगा, कॉमन कुछ नहीं है कॉमन इसमें, 1 तो कॉमन है ही, 1 आ गया इसका LCF। And LCM क्या आएगा, टोटल पूरा आ जाएगा। ये 3 बार है, 3 2 बार है, 5 2 बार है, 8 हो गया, ये 9 हो गया एंड 25। इसका टोटल करिए कितना हो रहा है। सो इस प्रकार हमारा ये HCF and LCM, LCM कितना आया, ये है LCM। तो हमारा ये थर्ड क्वेश्चन फिनिश हो गया। अब इसमें 2 क्वेश्चन और बचे हुए हैं जो मैं कल इसको फिनिश कर दूंगी और कल ही हमारी 1.3 एक्सरसाइज स्टार्ट हो जाएगी, तो प्लीज़ इसको मिस ना करें। एंड जो समझ में ना आए वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मैसेज करके बताइएगा। और इसके बाद कोशिश करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इससे जुड़े, उनको भी हेल्प मिले। एंड स्टडी करिए घर पे, फ्री मत रहिए। एंड कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मैं कैसा पढ़ा रही हूँ। कोई स्टूडेंट है जो जिनको समझ ना आ रहा हो वो भी बता सकते हैं। एंड आप like and comment and share ज़रूर करिए। Thanks for watching.